जलती हुए जोपणिया रायपुर में धमतरी में रहने वाले आदिवास्यों की है यहां दस जोपणियों में दो दर्जन से ज्यादा लोग रहते थे लेकिन अब इनके आशियाने जलकर खाक हो गए है आरोप है कि इनक्रोच्मेंट हटाने के लिए फॉरस्ट डिपार्टमेंट के लोगों ने यह आग लगाई है हालनकि इस घटना पर धमतरी के दियाफों का कहना है कि जंगल के पत्तों में आग लगाई जा रही थी इसी दोरान गलती से आग इन जोपडियों में भी लग गई ऐसे में सवाल उठता है कि बारिश के दोरान पत्तों में आग लगाने का क्या मतलब आग लगने के बाद आदिवासी आसपास के गाउं में चले गए है लेकिन अभी तक इस मौमली में कोई आक्शन नहीं लिया गया दैनिक भासकर.com की रिपोर्ट